नमस्का प्रेमित्रो मैं निलियस माना जयविन कडेजी सावितर योति शंकला को आज आज बढ़ाते हुए मेरे प्रेमित्रो आज हम बात करेंगे तुला लगने के विशे में यदि आपका तुला लगने है तो आज में इस वीडियो में बताएंगे कि आपको शंतान शुक को का प्राप्त होगा दूसरा एक प्रस्नाता है माता-पिता के यह प्रस्नाता है प्रस्म संतान पुत्र होगा कि पुत्री होगी मैं हर वीडियो में बताता हूं कि चाहिए कन्या हो या लड़का हो दो बहुत समझना नहीं चाहिए लेकिन आज हम सेकंड जो प्रस्ना यही सबस्तितों कि मि अब़ें तक हम ने देखें में सोly लगा करके और सकता कर सकता कि पुट्री में । तो उसका निदान उसका उपाय क्या करें जिसे संतान की प्राप्ति हो आज उसी एपसोड में आगे बढ़ाते हुए तुला लगन लेके हजिर हुआ हूँ यदि आपका तुला लगन की कुंडली है तो आज हम संपूर जानकारी बताएंगे कि संतान शुख कब्राप्त होगा या प्रत्म संतान पुत्र होगा की पृत्री होगी या संतान प्राप्ति नहीं हो रहा है तो उसका निदान उसका उपाय क्या करें जिसे संतान की प्राप्ति हो तो देखने वेदर है यहां में प्लंचाड बनाया हूं और यह पहला घर है आप कजिए संतान का वीचायर कंज आंते हैं तो थाए सो यह है कुपरासी говорить कुम्भ्रषित वोगए शन्मी अब हो गए तो स्टमेश का बउस्टिति देखना में बहुत ही जरूरिया और फौए स्टमेश की राजमान हो तो उन्हें के जीवन संतान सुख अवश्य प्राप्त होता हुए कप राप्त होगा जब सवामी कुम्भ है तो उसका सवामी सणी हो गए सशनी पंचमेज जाकर के लगन में बंगा हो तो क्रतो को समेज श्त अवश्य प्राप्त हुग को यह थीिंवर्शेफ राप्त हो और यहां एक उस्तस राज्योग बना दिया है तो प्रबल जो है संतान शुक्र प्राफ्योगन के जीवन में पंचमेश सनी लगन जाके बैठेगा और व्यक्तिक के जीवन जो संतान जन्म लेगा श्वाब लंभी होगा दिरगाई होगा इसस्वी होगा माता-पेता कांग्या काली होगा जो कि प्रबल राज्योग में प्रबल जो यहां दो राज्योग बना रहे उच्पा हो गया दूसरा सुक्र जो है यहां स्वयं बैठा सुरा से होकर के तो मालव राज्योग बन गया जब शुक्र और सनिक इन गरहों का महा दसाएगा अंतर दसाएगा तो जिवन रशंतान शुक्र अवश्य प्राप्त होगा वह एकनम स्वी श्वाभमानी किर्किवान यह ततत्त अबर्त हर जगर भामर करने वाला देश विदेश प्रेटन करने वाला नामचीन कुल का धीपक प्रावन यहां सनी प्रावर राजयोग बन गया ऐसा शंतान जन्म लेता है भूम इभौन वाहन का मालिक होता है उनके जीवन वाहन शुक होता है काफी चैष्य मकान, बंगरा इत्या होता है जमीन की प्रापरटिन कुल को अद्याकाली होते है देश विदेश भ्रम्न करने वाले उतनी का हर जगह व्यापार व्योसाय रहता है और हमेशा तत्पर रहते हैं परिवाल को अग्रसर करके आगे बढ़ते हैं यह पंचमेश सनी जो है भागिश गुद्ध के साथ भागिभाव बैठा हो तो अधवुद्ध संतानुसर प्राप होता है कैसे देखेंगे पंचमेश सनी भागिभाव यह है यहां देखेंगे एक दो तीन चार पांच साथ आक्ट नौ नवे घर को भागिभाव कहते हैं तो पंचमेश पुम्म जो सनी इसका स्वामी सनी यदि भागिभावं बैठे हो साथ में बुद्ध भी बिराजमान हो हो फ्रवल संतान शुक प्राप्त होता है लेकि कब अवाव हाव है पिताक स्थाम बता गया है जब पंचमेश जीवन में लाप रात होता है पर आगे बढ़ते हैं यदि पंचमेश सनी जाकर के लगने बैठा हो और लगनेश सुक्र आकर पंचम भौम बैठा हो थोड़ा लगने की बात चल रही है और लगनेश का स्वामी शुक्र पंचम भौम जब इसे बोलते हैं परिवर्तन योग परिवर्तन योग करते हैं प्रवल जोहें की जीवन में शुक्र प्राप प्रत्र प्रत्र होगा पूत्र होगा कि पुत्र होगा तो पंचमभाव को देखना है यह दितनी भाव में शूरिया आपको अपने घर दिखिए वहीर घर में तो प्रतल शंतान कन्या होती है उसके बाद शंतान का योग बनता है पर प्रतल योईंवी शंतान को हगवा आपको क्याद हो जाता है माता को कस्ट बहुत होता है तो एक संतान भी राज़मान हो तुरान लग्यंग की बात चलिए यदि पंचम में चंद्रमा बिराजमान हो तो प्रथम शंतान जो है कन्या जंग लेती है और वह उच्छी श्रेडिम होती है माता पिता करगे क्या भी होती है लेकिन प्रथम जो है कर्या जन्म लेती है अगर मंगल विराजमान है तो प्रथम संतान जो है आपका पुत्र जन्म लेगा लेकिन मंगल वहां विराजमान है तो आपरेशन इत्याद माता करा सकता है लेकिन संतान प्रवल होगे दो संतान का जो पनाएगा और प्रवल जो है लागन के जीवन में मिलेगा हो सकता है संतान खंडित भी कर दे चो कि देखा जाए तो यहां दो सनी बैठेगा तो एकाद-dो हो जाता है लेकिन संतान सुकिन की जीवन में प्राक्त होता है यहां पंचमभाव में गुद्य विराजमान हो तो प्रथम विराजमान हो तो प्रथम प्रथम प्रफम संतान पुत्र भी हो सकता है ज्यदा करके देखा जाता है उसके बाद कंजया भूली जिरते हैं प्रतम संतान का घंडित होता है उसके बाद कंजया जन्म लेती है फिर संतान का योग बन जाता है अगर सानी के साथ माले जो राहू है या कि तुह है तो वह तकलीप आ जाता है अब हम बता है कि माले आपका संतान शुक कब प्राप्त नहीं होता कब दिक्क्त आता है जीवन में एक नियम बना चाहिए पंचमेश आपको देखना है सनी और ले उत्तार शुक में समस्चैंब बढ़ जाती है या संतान शुक में कठ्षनाइब बहुत बढ़़ी ज़्यास रृप्त दीन नहीं होता यह सदि सदि सम्टम बैठा है अगर उसकी डिगरी जीरो वेटा है और ऑफ सद्रस्टीर हो गई हुग है और यहां खंडित करता संताम सुक जल्दी प्राप्ट होता नहीं अगर रहां गपढ़ने की बाद में अगर आएसी स्थिति है तो क्या करने जिसे संताम सुख की प्रा नशाण करना चाहिए या तो पंचल महाँ में वी सनी शाति राहू बैठा है तो तो आपको घवर्णिक बात नहीं पहले तो सदी राहो की शांती करना चाहिए उनका वैदिक मंत्र जापितियादि करें अवर्श्यवा संतान गोपाल का मंत्र जाप अबश्ट्रा है शंतान श आपकारन को सरवन करें या तो स्वयम परआठ करें यह प्रवद यह क maturity करें तो संतान सुक्रम को अविश्चे प्राप्त होगा करें संतान शुक प्रबल आपको प्राप्थ होगा पचल लाइक करें अगर शुद्र मेंते हैं नवस्कार